jehanabad में मनरेगा योजना से पैसे की बंदरबांट की खबर लगातार सामने आती रही है। एक बार फिर ये जो नहर आप देख रहे हैं, इस नहर में पानी भले न दिख रहा हो, लेकिन इस नहर में भ्रष्टाचार की गंगा बहती दिखेगी। जिले के घोसी प्रखंड के लखवार पंचायत में मुखिया और मनरेगा कर्मियों द्वारा बिना काम कराए पैसे की निकासी का आरोप लगा है। ग्रामीण इस कार्रवाई से काफी नाराज नजर आ रहे हैं। ग्रामीणों ने आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। लखावर पंचायत के मुखिया और रोजगार सेवक की ओर से पंचायत के हवेलीपुर नहर से लखावर गांव तक पैन उड़ाही मनरेगा योजना से पास कराया गया था। इस योजना में फर्जी जॉब कार्ड के माध्यम से चार लाख बीस हजार रुपए की निकासी का आरोप लग रहा है। इसमें 18 अगस्त को रुपए की निकासी की बात कही जा रही है। धरातल पर कोई काम नहीं हुआ। ये नहर की स्थिति देखकर आप भी समझ सकते हैं। ग्रामीणों का कहना है कि इस योजना में मुखिया विजय साव और रोजगार सेवक संगीता कुमारी ने पैसे का बंदरबांट किया, जबकि जिस खाते से पैसे की निकासी की गई है, फर्जी जॉब कार्ड बनाकर वो कई लोगों के नाम पर बिना काम कराए बैंक में मजदूरी भेजकर निकाला गया है। बताया जा रहा है कि मनीष कुमार नाम का व्यक्ति का खाता एसबीआई पोस्टल पार्क पटना का है। वहीं सुरेश पंडित नाम के व्यक्ति का खाता जिसमें पैसा गया, वो व्यक्ति बीमार रहता है और इलाज करा रहा है। दोनों व्यक्ति को पैन में काम करते हुए दर्शाया गया है। इनके खाते पर पैसा भेजा गया। अगर इसकी जांच कराई जाए तो पूरे फर्जीवाड़े का खुलासा हो जाएगा। वहीं इस मामले पर जहानाबाद पहुंचे ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार से जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जांच कराई जाएगी और दोषी पाए जाने पर उचित कार्रवाई भी की जाएगी। जिन लोगों द्वारा सरकारी पैसे का दुरुपयोग किया गया है उन्हें बख्शा नहीं जाएगा। जहानाबाद न्यूज के लिए मुकेश की रिपोर्ट।
सर, हमारे यहाँ जो पैन आता है वो पैन में पानी करीब दस साल से नहीं आ रहा है और उसमें पता चला है कि नरेगा से पैसा निकल गया चार लाख बीस हज़ार रुपया के लगभग में, और उसका जो होता है खताईकरण सफाईकरण जो हो नहीं हुआ है या कागज़ पर का तो हो गया। हमारे यहाँ पानी अभी तक नहीं पहुँच पाया। हम मोटर से हम लोग धान उन रोपण किए हैं, धान पूरा मर रहा है और है जो लेयर भी अब नहीं चलता है। पानी पीने के लिए भी स्थिति खराब है। जब तक ला इधर ज़मीन में पानी नहीं आता है नहर वाला तो बोर में पानी भी नहीं चलता।
कौन पैसा निकाल लिया है?
मुखिया के थ्रू का तो निकाला गया।
अच्छा, और कार्य कुछ नहीं कराया गया है?
कार्य तो ऐसे हमारे यहाँ कुछ दूर नज़दीक में है पैन, उसमें तो अभी तक कुछ कार्य नहीं हुआ है। अगर उन्हें दिखा के कुछ किया होगा तब बात अलग है। इन्हें नज़दीक में यानी कुछ दूर तक ला करीब दो तीन किलोमीटर तक रामगंज से इन्हें काम तो नहीं हुआ है।
पैसा निकासी हो गया है।
पैसा निकासी हो गया है।
पानी में पानी होने से समस्या हो रहा है आपको?
पैन में पानी ना होने से समस्या हो रहा है।
अच्छा।
पानी होता था तो फिर समस्या नहीं होता, पानी ना है इसलिए समस्या।
हाँ।
हमारे यहाँ लेयर भी अब नहीं चल रहा, चापाकल अभी बहुत स्थिति खराब है।
मनरेगा में खाली लूट ही मचा हुआ है, मनरेगा से कोई काम उम होता नहीं है। लेबर के नाम पर पैसा निकाला जाता है झूठों के खाली। फॉल्स सब लेबर लगा करके सर, जॉब कार्ड फॉल्स सब लगा करके वो कहीं रहता है, कोई हॉस्पिटल में रहता है, कोई कहीं कमाने जाता है, कोई डॉक्टर है सर, कोई इंजीनियर है, कोई नौकरी पर है, उसके नाम पर पैसा निकासी होता है। और लोगों के सर काम के नाम पे खाली जी सन्नाटा एकदम हो रहा है सर। देखिए इधर स्थिति एकदम पूरा बंजर ज़मीन पर पड़ा हुआ है पानी के चलते सर। करीब करीब दस साल से सर ग्राम गाँव में पानी नहीं आया, चारों पट्टी पानी है सर। हाजी सरा से लेकर के सर धरारा से चारों तरफ पानी है सिर्फ ग्राम बीघा को छोड़ करके सर।
काहे नहीं पानी आ रहा है?
सर पानी के उड़ाही समय समय पे नहीं हो रहा है सर।
उड़ा उसमें उड़ाही तो किया गया है।
उड़ाही हुआ नहीं है सर। स्थल पे जाकर के देखिए सर, स्थल पे कोई उड़ाही नहीं है
पैसा का निकासी उसमें हुआ है।
सर। पैसा का निकासी तो डाटा बता रहा है कि हो चुका है। जॉब जॉब कार्ड का मैं स्टेटमेंट देखा, जितना जॉब कार्ड का स्टेटमेंट देखा, जो जॉब कार्ड एको सब फॉल्स है सर।
कितना
एक भी लोग काम करने वाला उसमें नहीं था सर।
कितना पैसा का निकासी कितना पैसा का निकासी किया गया है?
चार लाख कुछ का निकासी हुआ है सर।
किसके द्वारा निकासी किया गया है?
सर मुखिया का कार्यक्रम, मुखिया सर था और पीआरएस है
उस योजना का आप देखे हैं?
जी। हम देखे हैं स्टेटमेंट उसका।
उसमें जॉब कार्ड गलत तरीके से पैसा निकाला गया है।
सब एको जॉब कार्ड का जांच हुआ होगा तो सर एक भी नहीं पाया जाएगा, एक भी लेबर नहीं उसमें है सर। सब कलम चलावे वाला सर चपाड़ चलाता है
उसके नाम पर पैसा निकासी किया गया है।
जी सर। सब जॉब करने वाला है, कोई हॉस्पिटल में था सर, कोई कहीं था सर, उसके नाम पे निकासी हुआ है।
हुआ नहीं पैसे की निकासी हुई।
नहीं, ऐसी जानकारी आपने शेयर किया है, इसको दिखवाएंगे। निश्चित रूप से जो काम लिया जा रहा है उसको करना चाहिए और करने में अगर कोई दिक्कत और गड़बड़ी है तो उस पर हम कार्रवाई करेंगे, उसकी जांच कराएंगे। जांच के बाद जो रिपोर्ट आएगी उसके ऊपर कार्रवाई करेंगे।
सर यहाँ जो।